a quanti gius quanti use Mental något something touching other things something touching other things are mixed to it मतलब ऐसा कुछ जो ऐसा कुछ जो दूसरे को touch करता हूँ या उसके बगल में हो बगल में हो या सामने में हो तो उसे ही काते हैं quanti gius यासे दो ये जो state है 예EM तो यह इस state को टच कर रहा है यह दूसरा इस state है इस state को टच कर रहा है इसे भी टच कर रहा है या इसके बगल में है यह तो इसे ही कहेंगे Contiguous, Contiguous means used to describe things that touch each other that touch each other और are immediately next to each other इसे कहेंगे सटा हुआ सटा हुआ है या पास का है और इसे याद रखने के लिए इसको करो रहा है तो रहा है रहा है तो यह जगा Continuous तो Contiguous Contiguous, Contiguous, okay तो जैस सपोज कोई person है और वो person continuously सपोज वो person यहां पहता तो वो Continuous ली कॉंटिन लहा हो पता है ना जो मतलब काम लगातार होता है सपोज ना सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब यहां पहुंचाओ यह जहां तो तो वो यहां से यहां जाएगा फिर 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 सी विस्टेट इस था फटीट स्टेट, स्टेट, इस पहलो सारे को गुम लिया इं इन यूस एंद इसके रिटेड वर्ट से और विजब से आज आज एूस का लिटो एंद इस के इनम से अड़्गोड़्यंग, नेवरिंग, बिसाइड, अज अड़ेसं टचिंग इस कंटो निम से दिवाइड अपार्ट इस्टेंट नॉन कॉंटिग्यूस So guys, that's it for now. Thanks for watching. Do watch all the videos of all the vocabulary to make your English vocabulary better. And do subscribe to our channel and stay updated to all related relations. See you guys in my next videos. Till then, bye-bye. Take care.